हेलो दोस्तों, मैं सौरभ हार्दिक स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार the solution institute पे। तो आज हम बात करने वाले हैं भाई जो हमारा यूपीएसआई 2023 मैथ जो हमारा फाउंडेशन बैच था उसमें हम लोगों ने सिलेबस डिस्कशन किया था और नंबर सिस्टम की हमने पहली क्लास की थी। और आपसे बताया गया था कि हम लोग यहाँ पे दोनों अर्थमेटिक और एडवांस दोनों तरफ से हम लोग एक एक चैप्टर लेके चलते रहेंगे। तो एडवांस पे हमने नंबर सिस्टम उठाया है और अर्थमेटिक पे हम लोग बात करने जा रहे हैं रेशियो के बारे में। रेशियो एंड प्रोपोर्शन पार्ट हमारा फर्स्ट है और इसकी जो है हमारे पास क्लास नंबर भी जो है वो हमारे पास पहली है। ठीक है भाई, जो लोग बिल्कुल सही ढंग से पूरा फाउंडेशन बैच पढ़ना चाहते हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहां से आप जुड़ सकते हैं, वहां पे आपको पीडीएफ मिलती रहेगी। और कुछ एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए आपको कुछ पीडीएफ भी मिलेंगे जिससे आप प्रैक्टिस भी कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए आज का टॉपिक हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं, रेशियो एंड प्रोपोर्शन यानी अनुपात व समानुपात। तो अगर हम लोग बात करें, एक बात आपको समझ में आ गई होगी कि हम लोग दो चीजें पढ़ रहे हैं। एक हम लोग यहाँ से पढ़ रहे हैं एडवांस मैथ भी साथ में पढ़ रहे हैं और ये हमारे पास अरिथमेटिक भी पढ़ रहे हैं। बात समझ रहे हैं आप? तो आपको चैनल पे दो प्लेलिस्ट मिल जाएंगी, एडवांस मैथ 2023 यूपीएसआई करके मिल जाएगा, एक एडवांस अर्थमेटिक मैथ मिल जाएगी, दोनों की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, वहां से जाके आप वीडियो देख लिया करो। एडवांस में हमने नंबर सिस्टम उठाया हुआ है, वहां से एक एक क्लास हम लोग उसकी कवर करते हुए चलेंगे और हमने अर्थमेटिक पे हमने रेशियो को उठाया है। ठीक है, तो हम लोग रेशियो से आगे बढ़ते हुए चलेंगे। तो हमने जो है भाई रेशियो क्यों उठाया है भाई, सभी लोग तो परसेंटेज पढ़ाते हैं, लेकिन सभी लोग पढ़ाते हैं उनसे हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम लोग सबसे पहले रेशियो पढ़ेंगे। रेशियो क्यों पढ़ेंगे उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। ठीक है, रेशियो हम लोग क्यों पढ़ने वाले हैं भाई, कि अगर हम लोग रेशियो की बात करें तो रेशियो से हमारा क्या होता है, इसी के कुछ कॉन्सेप्ट हमारे काम आते हैं परसेंटेज पे। ठीक है, इसी के कॉन्सेप्ट काम आते हैं सिंपल इंटरेस्ट पे, यही काम आता है हमारे पास कंपाउंड इंटरेस्ट पे। ठीक है, उसके बाद यही काम आता है हमारे पास मिक्सचर एलिगेशन पे। ठीक है, इसके बाद हमारा यही काम आता है जो हमारे पास होता है चेन रूल पे। ठीक है, उसके बाद हमारे पास जो हमारे पास देखो रेशियो हम पढ़ते हैं तो रेशियो से हमारा परसेंटेज कवर होता है, उसके बाद हमारे पास सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट और जो हमारे पास मिक्सचर एलिगेशन होता है और जो हमारे पास चेन रूल होता है, ये सारे चैप्टर्स जो होते हैं हमारे पास इससे जुड़े हुए होते हैं। ठीक है, इसके बाद हमारे पास क्या होता है, टाइम एंड वर्क होता है। ठीक है, इसके बाद पाइप एंड सिस्टर्न यानी कि नल व टंकी वाला चैप्टर होता है, ये भी हमारा इसी से जुड़ा हुआ होता है। पाइप एंड हमारे पास ये हो गया। इसके बाद हमारे पास क्या होता है कि इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो हमारे पास बोट एंड स्ट्रीम का जो कॉन्सेप्ट होता है वो भी हमारा यहीं से आता है। ठीक है, ये आप इंपॉर्टेंस समझ सकते हो रेशियो की, कि रेशियो की क्या इंपॉर्टेंस है, रेशियो हम लोग पहले क्यों पढ़ रहे हैं, ये चीज आप यहाँ से समझ सकते हो। ठीक है, इसके बाद हमारे पास क्या होता है कि टाइम एंड डिस्टेंस जो भी होता है ये हमारे पास होता है, बोट होता है, और फिर हमारे पास क्या होता है, ट्रेन का जो भी कॉन्सेप्ट होता है वो हमारा यहाँ से निकल के आता है। ट्रेन के बाद अगर हम लोग बात करें तो एज का जो कॉन्सेप्ट होता है वो भी यहीं से निकलता है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो जो हमारे पास पार्टनरशिप यानी कि साझेदारी का चैप्टर होता है वहां पे भी ये हमारा काम आता है। उसके बाद हमारे पास जो एवरेज होता है यानी कि जो औसत होता है यहाँ पे भी ये हमारे पास काम आता है। तो आप समझ सकते हैं कि अरिथमेटिक में जो हमारा रेशियो एंड Proportion है ये हमारी कितनी इंपॉर्टेंस यहाँ पे रखता है, जो कि सभी लोग पहले परसेंटेज पढ़ते हैं, है ना। तो यहाँ पे क्या है, जैसे जितना इंपॉर्टेंस हमारा रेशियो रखता है उतना ही इंपॉर्टेंस हमारा ये परसेंटेज रखता है अरिथमेटिक पे। तो सबसे पहले हम लोग रेशियो को पढ़ेंगे, है ना। ये चैप्टर जो आपको दिए गए हैं इतने सारे चैप्टर्स पे ये काम आता है, ठीक है, रेशियो। और ये हमारा उसके बाद हमारा परसेंटेज जो भी है वो भी उतना इंपॉर्टेंट है जितना रेशियो। लेकिन हम लोग पहले रेशियो पढ़ेंगे क्योंकि रेशियो के कुछ कॉन्सेप्ट हम लोग परसेंटेज पे यूज करेंगे। बात समझ गए आप? तो आप समझ सकते हैं कितना हमारा इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए हम लोग सबसे पहले रेशियो को पढ़ेंगे। और क्या होता है कि आजकल जो भी बच्चे वो क्या करते हैं, वो इन चैप्टर्स पे लगे रहते हैं, है ना, इन बाहर वाले चैप्टर्स पे लगे रहते हैं। लेकिन अरिथमेटिक की जो पूरी जान है, जिसे आप एक तरह से आत्मा कह सकते हो, वो हमारा क्या होता है, रेशियो होता है। और जो लोग इन दो चैप्टर्स को नहीं पढ़ते हैं ना सही से, वो इनमें भटकते रहते हैं। और जो लोग इन रेशियो एंड परसेंटेज को सही से पढ़ लेते हैं उनको कोई भी दिक्कत नहीं आती है, ठीक है। क्योंकि अब हम लोग तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन की, हम लोग एक्स मेथड ये फार्म ज्यादा यूज नहीं करते, हम लोग लॉजिक यूज करेंगे जो कि हमें कहाँ से मिलेंगे, रेशियो से और परसेंटेज से मिलेंगे। तो हमारा क्या है, सबसे महत्वपूर्ण यही चैप्टर होता है, पहला हमारा रेशियो और दूसरा हमारा परसेंटेज। तो ये हमारे थोड़ा सा लंबे टॉपिक चलेंगे क्योंकि सारी मैथ अरिथमेटिक की जो है इन्हीं से हमें सॉल्व करना है, ठीक है। हम लोग 90% जो है क्वेश्चन लॉजिक से करेंगे, 10% से 5% जो क्वेश्चन होंगे वो हमें भले हम लोग एक्स मेथड से कर लें, लेकिन 90% क्वेश्चन जो होंगे, 95% क्वेश्चन होंगे वो हम लोग लॉजिक से करेंगे, ठीक है। 10% जो कुछ सवाल हैं जो एक्स मेथड से ही होते हैं वो हम लोग एक्स मेथड से देखेंगे, नहीं हम लोग पूरी कोशिश करेंगे कि एक्स मेथड से नहीं सॉल्व करें, ठीक है, क्योंकि एक्स मेथड हम लोग बचपन से पढ़ते आए, ठीक है। तो आपको ये इंपॉर्टेंट समझ में आ गई कि रेशियो हमारा इतना जरूरी क्यों है, ठीक है। चलो तो अब हम लोग बात करते हैं इनके कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में। तो आपको पता है हमारे पास दो चीजें हैं, रेशियो एंड Proportion, यानी अनुपात व समानुपात। तो सबसे पहले बात हम लोग कर लेते हैं रेशियो के बारे में कि भाई हमारे पास रेशियो क्या होता है, उसके कुछ देर बाद फिर हम लोग Proportion के बारे में बात करेंगे। रेशियो यानी कि अनुपात, ठीक है, इसके बारे में सबसे पहले बात करते हैं। तो देखो अनुपात का मतलब हमारे पास क्या होता है भाई, अनुपात मतलब होता है कि जैसे कुछ चीजों पे अनुपात, जैसे आपको दे देता है कि भाई ए अनुपात है बी में कुछ अनुपात है, है ना, या फिर आपको दे दिया सी और डी, ए बी सी डी में कुछ अनुपात है, ए बी सी डी ई में कुछ अनुपात है, यानी इस तरीके से वो अनुपात देता है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं केवल ए और बी के अनुपात के बारे में। देखो जैसे कि ए और बी में अनुपात दिया है आपको छह अनुपात पांच, कितने का, छह अनुपात पांच का अनुपात दिया है ए और बी में। तो अब देखो इसको हम लोग करते कैसे, इसका बेसिक क्या होता है उसे समझते हैं। जैसे मानो कि ए और बी का अनुपात आपको दे दिया है छह अनुपात पांच, तो अब क्या है, कोई चीज है, कोई चीज होगी जिसमें से ए हमारा छह होगा, बी हमारे पास पांच होगा। तो एक एग्जाम्पल हम लोग मान लेते हैं कि मानो कि एक कोई आदमी है जिसके पास कितने हैं, जिसके पास दो लड़के हैं। दो लड़के कौन से हैं, यही ए है और बी है। और इसके पास क्या है कि एक जमीन है, यानी इसके पास जगह है जो कि कितनी है, बाईस बीघे है। कितना, बाईस बीघा जमीन है, या आप कह सकते हो कि बाईस एकड़ जमीन है, जहां पे जो चलता है वो आप बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो, या बाईस चीजें हैं, बाईस बीघा जमीन है, बाईस एकड़ जमीन है, कुछ भी है। तो इसके दोनों लड़के ए और बी, इनका अनुपात है छह अनुपात पांच। यानी इसने बोला है कि भाई मैं जो अपनी जगह का जो भी मेरी सामान है उसका बंटवारा करूंगा, उसमें से ए को मैं छह दूंगा, बी को मैं पांच दूंगा। ये इनका अनुपात होता है ए और बी। इसी तरीके से अनुपात होता है कि भाई ए को छह चीज मिलेगी, बी को पांच मिलेगी। बात समझ रहे हो? तो ये छह अनुपात पांच का होता है। तो अब क्या होता है एक तरीके से कि अगर हमें इस वस्तु को बांटना है इनमें, तो हमें करना क्या होता है, यहाँ पे इनके दोनों के योग का हमें भाग देना होता है, तब हमें जाके वैल्यू मिलती है आधे की। तो अब देखो यहाँ पे हमें करना क्या होता है, अगर हम लोग रेशियो की बात करें तो रेशियो एक, एक प्रकार का क्या होता है, आप बोल सकते हो इसे कि एक प्रकार का शेयर होता है, यानी जिसे आप क्या कहते हो, हिस्सा होता है। क्या होता है, शेयर या हिस्सा कह सकते हो, या आप इसे इक्वल पार्ट्स भी कह सकते हो। क्या कह सकते हो, इक्वल पार्ट्स, यानी कि बराबर के भाग भी आप इसे कह सकते हो। बात समझ गए? ये होती है रेशियो का मतलब। और रेशियो में हमेशा जब भी आप रेशियो को सॉल्व करोगे, हमेशा आपको वन की वैल्यू निकालनी रहेगी। क्या करनी रहेगी? वन की वैल्यू निकालनी रहेगी। तो अब देखो, आपको पता है कि हमारे पास टोटल चीजें हैं ये बाईस, कितनी है? बाईस है। और हमें कितने हिस्से करने? छह और पांच, ग्यारह हिस्से हमें करने पड़ेंगे। तो हम इसमें ग्यारह का भाग दे देते हैं। कितने? ग्यारह का भाग। तो एक बराबर हमें कितना मिल जाता है? दो मिल जाता है। एक बराबर क्या मिल गया? दो। और अभी आपको बोला गया रेशियो में हमेशा एक की वैल्यू निकालनी होती है। वो कैसे निकालनी होती है, हमें देखना होता है कितने भाग करने हैं। भाई ए को छह मिलने हैं, बी को पांच मिलने हैं, यानी ग्यारह भाग होने चाहिए। कितने? ग्यारह भाग होने चाहिए। तो आपने ग्यारह का भाग दे दिया, तो जस्ट आपको क्या मिल गया? एक की वैल्यू मिल गई दो।
अब आप क्या कहोगे कि भाई एक बराबर दो है और ए को इन्होंने कितना बोला है कि ए को मैं दूंगा छह, ए को कितने दूंगा, छह दूंगा। तो यहाँ पे देखो ए को कितना मिलेगा भाई, उसको छह हिस्से मिलने हैं और एक हिस्सा बराबर हमारे पास दो है, यानी ए को मिलेंगे बारह बीघा। अगर बी की बात करें तो बी को मिलना है पांच और एक हिस्से की वैल्यू है दो, तो आप क्या बोलोगे, इसको मिलेगा दस बीघे। तो अब देखो बारह और दस कितना हो गया, ये बारह और दस हो गया बाईस। बस यही होता है हमारा रेशियो का एक बेसिक मतलब। क्या होता है, यही हमारे पास एक रेशियो का बेसिक मतलब होता है। बात आपको समझ में आई कि जो रेशियो दिया है भाई, इन्होंने बोला कि मेरे दो लड़के हैं जिनमें से मैं छह अनुपाते पांच में संपत्ति को बांटूंगा, यानी ए को मैं छह हिस्से दूंगा, बी को मैं पांच दूंगा। तो आपने देखा कि इनके पास बाईस की संपत्ति है। आपने बोला कि भाई छह और पांच यानी ग्यारह हिस्से हमें करने पड़ेंगे, आपने ग्यारह का भाग दे दिया तो आपको एक की वैल्यू मिल गई दो, यानी एक बराबर कितना है, दो है। अब इसको मिलने हैं छह, तो छह में दो का गुणा तो करना पड़ेगा ना, क्योंकि एक की वैल्यू दो है। तो ए, अगर एक एक भाग देंगे तो इनको छह मिलेगा, लेकिन एक भाग की वैल्यू दो है, तो हमें दो का गुणा कराना पड़ेगा, तो ये बारह हो जाएगा। यहाँ पे पांच है, पांच में दो का गुणा कराओगे दस हो जाएगा, यानी कि ए वाले को मिलेगा बारह बीघे, बी वाले को मिलेगा दस बीघे। बात समझ गए आप? ठीक है, इतनी सी बात आपको समझ में आ गई। चलो एक एग्जाम्पल और लेके देख लेते हैं कि जैसे यहीं पे कोई एक व्यक्ति है, ये कोई एक व्यक्ति है और इसके होते हैं तीन लड़के। कितने लड़के? इसके हैं तीन लड़के, और इसके पास जो है पैंतालीस लाख रुपए की संपत्ति है, पैंतालीस लाख रुपए इसके पास है। और यहाँ पे इसने बोला है कि भाई ये जो तीन लड़के हैं ना, ए बी और सी, इनका अनुपात बोला है कि छह अनुपाते चार अनुपाते है ना, ठीक है, छह अनुपाते पांच अनुपाते चार, यानी इस तरीके से मैं अपनी संपत्ति बांटूंगा। तो आप सबसे पहले क्या करोगे, आपको बताया गया हमेशा हमें एक की वैल्यू निकालनी है। तो एक की वैल्यू कैसे मिलेगी, आप देखोगे कि कितने भाग ये कर रहा है, छह पांच ग्यारह और चार पंद्रह, यानी पंद्रह भाग उसके हो रहे हैं। ए को छह देगा, बी को पांच देगा, सी को चार देगा, यानी टोटल पंद्रह भाग। तो इस टोटल में से पंद्रह का भाग दे दोगे तो एक बराबर क्या मिलेगा, एक बराबर मिलेगा तीन। क्या मिलेगा एक बराबर, एक बराबर मिलेगा तीन। बोलो बात समझ में आई कि नहीं? बोलो भाई एक बराबर कितना मिल गया आपको, तीन मिल गया। तो अब बताओ इनको कितनी संपत्ति मिलेगी भाई, ए को मिलेगी छह, ए को भाई छह भाग देने, एक की वैल्यू तीन है, इसमें तीन का गुणा कराओगे, यानी कि इन सभी में आप एक तरीके से तीन का गुणा कराओगे तो ए को कितना मिलेगा, छह त्रिका अठारह मिल जाएगा।
बी को बी को पांच तिया पंद्रह हिस्सा मिल जाएगा, इसको चार तिया बारह हिस्सा मिल जाएगा, यानी कि इतने हिस्से इनको मिलेंगे। इनको आप जोड़ोगे तो पैंतालीस के बराबर होगा, है ना। पांच दो सात और आठ पन, है ना, पंद्रह का पांच, एक दो तीन और एक हासिल चार, यानी कि पैंतालीस भाग हो गए। तो हमें हमेशा इस एक की वैल्यू निकालनी होती है, ये हमेशा आप याद रखना कि हमें एक की वैल्यू निकालनी है। और ये कैसे मिलती है कि जितने हिस्से हमें करने हैं उसका हम टोटल में भाग दे देते हैं, हमें एक की वैल्यू मिल जाती है और हम इसको इस तरीके से सॉल्व कर लेते हैं। इतनी बात आप सभी को समझ में आ गई होगी कि छह अनुपाते पांच अनुपाते चार है और पैंतालीस लाख रुपए थे, तो भाई ए को मिले कितने, ए को मिले अठारह लाख, बी को मिले पंद्रह लाख और सी को मिले बारह लाख। ये इनके हिस्से हो गए, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। तो ये एक रेशियो का बंटवारा हो गया, इनका हिस्सा हो गया, इनका शेयर कह लो या इक्वल पार्ट्स कह लो, बराबर के भाग कह लो, ठीक है, ये बात हो गई यहाँ पे, ठीक है। चलो, तो ये दोनों कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गए रेशियो के। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं कॉन्सेप्ट नंबर अपने फर्स्ट की तरफ। तो कॉन्सेप्ट नंबर फर्स्ट क्या होता है इसे हम लोग देखते हैं कि देखो यहाँ पे हमें दिया क्या है, पढ़ो क्वेश्चन को कि यदि ए अनुपाते बी बराबर तीन अनुपाते पांच और बी अनुपाते सी बराबर दो अनुपाते तीन, तो हमसे पूछा है ए अनुपाते बी अनुपाते सी की वैल्यू, ए बी सी अनुपात की हमसे वैल्यू पूछा है। हमें दिया क्या है, हमें दिया है ए अनुपाते बी और क्या दिया है बी अनुपाते सी। ए अनुपाते बी हमको दिया है इन्होंने तीन अनुपाते पांच दिया है, बी अनुपाते सी कितना दिया है दो अनुपाते तीन दिया है। और हमसे पूछा क्या है, ए अनुपात बी अनुपात सी की दिया है, यानी हमें इन तीनों को मर्ज करना है। क्या करना है, मर्ज करना है। ये पहला कॉन्सेप्ट है, ये आपके पास पहला तरीका है कि किस तरीके का क्वेश्चन कि अलग अलग जो भी हमें रेशियो दिए हैं उनको हमें एक साथ मर्ज करना है। क्या करना है, उनको हमें एक साथ मर्ज करना है। तो हम उनको एक साथ मर्ज कर लेते हैं। कैसे करेंगे हम उनको मर्ज भाई, देखो यहाँ पे कि आप क्या करोगे, आप यहाँ पे सीधे से इनकी वैल्यू रखोगे। क्या करोगे, ए और बी का अनुपात कितना है, तीन अनुपात पांच है। बी और सी का अनुपात कितना है, दो अनुपात तीन। इनको मर्ज करके आपको बताना है कि ए बी और सी का अनुपात क्या होगा। तो देखो इसका एक तरीका होता है सिंपल सा, आपको जो जैसे दिया है वैसे लिख लो। आपको ए बी सी का बताना था, आप ए बी सी लिखा, ए बी की वैल्यू तीन अनुपात पांच है, तीन अनुपात पांच लिखा, बी सी की वैल्यू दो अनुपात तीन है, आपने दो अनुपात तीन लिखा। अब आपको करना क्या है, जो बगल में है, जो भी जगह बगल में खाली है उसे बगल वाले से भर दो। ये बगल में खाली पांच से भर दिया, ये बगल में दो है, इसके साइड पे खाली इसको दो से भर दो। बस सिंपल सा लॉजिक आपको लगाना है, जो जगह खाली है उसको बगल वाले से भर दो। क्या कर दो, साइड वाले से उसको फिल कर दो।
और अब इनका क्या कर दो, सिंपल सा गुणा करा दो। आप गुणा कराओगे तीन दुनाई छह हो जाएगा, पांच दुनाई दस हो जाएगा, पांच तिया पंद्रह हो जाएगा। ये आपका यहाँ से इनका रेशियो आ गया और यही आपका क्या हो जाएगा, यही आपका हो जाएगा आंसर। क्या हो जाएगा मेरे भाई, यही आपका हो जाएगा आंसर। बोलो इतनी बात आप सभी को समझ में आ गई होगी, ठीक है भाई। बोलो ये इनका हो जाएगा आंसर छह, दस और पंद्रह। तो यहाँ पे आप आंसर लिख लेना, यहाँ पे आंसर टाइप करना भूल गया है टाइपिस्ट कि छह, दस और पंद्रह, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। बोलो बात समझ गए कि नहीं समझ गए? मर्ज करना आपको आ गया, बोलो बताओ मर्ज करना आ गया सभी को? सभी को मर्ज करना आ गया होगा, ठीक है मेरे भाई। चलो आगे देखें क्या, आ जाओ आगे आ जाओ, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नहीं टाइप है, ठीक है, एक सेकेंड, ऑप्शन कहाँ गए भाई? अच्छा यहाँ से है ऑप्शन। चलो एक दो क्वेश्चन में ऑप्शन नहीं टाइप है, आप लोग देख लेना। आ जाओ, दूसरा क्वेश्चन है हमारे पास कि रुपए तिरसठ सौ को एक्स वाई जेड के बीच इस प्रकार बांटा जाता है कि एक्स अनुपाते वाई बराबर इतना है और वाई अनुपाते जेड बराबर इतना है, तो वाई के हिस्से में कितनी धनराशि आएगी। तो देखो एक्स वाई जेड तीनों के बीच में हमें बांटना है और इन तीनों का अलग अलग अनुपात हमें दिया है। तो सबसे पहले तो इनका अनुपात लिख लो कि क्या दिया है कि x अनुपाते y और क्या है y अनुपाते z दिया है। x और y का अनुपात है आपके पास सात अनुपाते पाँच, y और z का अनुपात है आपके पास चार अनुपाते तीन, और बोला है कि इन्हें x अनुपाते y अनुपाते z में बांटना है, x वाई जेड में हमें बांटना है। बोलो बात समझ रहे हो कि x वाई जेड में हमें बांटना है, तो हम सिंपल सा x और y की वैल्यू हमारे पास क्या है, x और y की वैल्यू हमारे पास सात अनुपाते पाँच, y और z की वैल्यू कितनी है चार और तीन। सिंपल सा आपको बताया गया था जो भी जगह खाली उसको साइड वाले से भर दो। आप क्या करोगे, साइड वाले से भर दोगे, इधर क्या करोगे चार से भर दोगे। अब इनका आपस में गुणा करा दोगे, सात चौके कितना हो जाएगा अट्ठाईस, पांच चौके कितना हो जाएगा बीस, पांच तिया कितना हो जाएगा पंद्रह। ये आ गया आपके पास, क्या आ गया, यानी कि ये जो तिरसठ सौ रुपए है क्या है, तिरसठ सौ ये जो रुपए है ना, इन्हें क्या बोला था, एक्स वाई जेड के बीच में बांटना है। हमने एक्स वाई जेड का अनुपात निकाला, क्योंकि एक्स वाई का अनुपात अलग दिया था, वाई और जेड का अनुपात अलग दिया था, हमने एक्स वाई जेड का अनुपात क्या कर लिया, निकाल लिया। बोलो भाई इतनी बात आपको समझ में आई। तो अब हम करते क्या थे, जब जो अभी आपको पहला कॉन्सेप्ट बताया गया था कि भाई ये टोटल राशि हमें इनके बीच में बांटनी है, तो हमें इतने हिस्से करने पड़ेंगे। इनको जोड़ो जरा, आठ पाँच तेरह का कितना हो गया, तीन हो गया, दो दो चार एक पाँच और एक छः, यानी ये तिरसठ भाग इसके करने पड़ेंगे, तो हमें इसमें तिरसठ से भाग देना पड़ेगा। तो हम इसमें तिरसठ से भाग दे देंगे। जब आप भाग दोगे तो एक की वैल्यू आ जाएगी आपके पास सौ। एक की वैल्यू आपने निकाल ली कितनी, सौ। हमें एक की वैल्यू चाहिए तो हमने कैसे निकाला कि भाई इन तीनों का अनुपात पता होगा और हम उसमें से भाग दे देंगे, हो जाएगा। तीनों का अनुपात हमने निकाल लिया, तीनों का योग हमने किया, आया तिरसठ, तिरसठ का भाग दे दिया, एक बराबर सौ आ गया। अब हमसे पूछा क्या है कि y के हिस्से में कितनी धनराशि जाएगी, तो y कितना है, देखो y के हिस्से में कितनी जाएगी भाई, एक बराबर सौ है और y हमारा कितना है, y हमारा बीस है, तो यानी कि दो हजार रुपए की धनराशि जाएगी। कितनी, दो हजार रुपए। आंसर कितना आएगा आपका, दो हजार रुपए की धनराशि y के हिस्से पे जाएगी। बाकी आप सभी पे करा के देख लो, इसका पंद्रह सौ हो जाएगा, इसका अट्ठाईस सौ हो जाएगा, आप जोड़ दोगे आपके पास तिरसठ सौ राशि बन जाएगी। बात आप समझ गए, सिंपल सा था। आगे देखो, आगे हमारे पास है ये है अठारह हजार एक सौ चवालीस रुपए। इसे हमें तीन लोगों में बांटना, ए बी सी के अनुपात में विभाजित करना है। यहाँ पे देखो अनुपात हमें डायरेक्ट दे दिया है, ए अनुपात बी अनुपात सी। क्या दिया है, तीन अनुपात पाँच अनुपात आठ, ये हमें दे दिया है इसने। तो अब देखो यहाँ पे अनुपात में विभाजित करने पर बी को प्राप्त धनराशि ए की तुलना में कितनी अधिक होगी। देखो इन्होंने क्या बोला है कि ये जो धनराशि है ना, ये जो अठारह हजार एक सौ चवालीस रुपए है, अगर हम इनको एबीसी में बांटते हैं, एबीसी में अगर हम इनको डिवाइड करते हैं तो बी को प्राप्त धनराशि ए से कितना अधिक होगी, की तुलना में कितना अधिक होगी। एक बात आप हमेशा याद रखना, इस पूरे मैथ में कहीं भी आपको कम या अधिक मिले, क्या मिले, कम या अधिक शब्द मिले, यानी इंग्लिश में बोले तो लेस या मोर वर्ड मिले, तो इसका हमेशा मतलब होता है अंतर, इसका हमेशा मतलब होता है अंतर, यानी कि इसका मतलब होता है डिफरेंस। बोलो बात समझे कि नहीं? पूरी मैथ में कहीं भी ये कम और अधिक मिले, कम या अधिक, कम या ज्यादा मिले, उसका हमेशा मतलब होता है अंतर, यानी कि डिफरेंस। यानी वो सीधे से बोल रहा है बी को प्राप्त धनराशि ए की तुलना में कितनी अधिक होगी, यानी बी को जो धनराशि प्राप्त होगी वो ए से कितना अधिक होगी या कम होगी। अंतर पूछा है इन दोनों के बीच में कितना अंतर होगा।
तो आप बताओगे कि देखो आप एक काम करोगे, सबसे पहले सबसे पहले इनको आप जोड़ोगे, इसमें भाग दोगे, क्या करोगे देखो आप करोगे क्या मेरे भाई कि ये जो अठारह हजार एक सौ चवालीस इसको आप लिखोगे अठारह हजार एक सौ चवालीस, इसमें भाग किससे दोगे, जो ये है आठ पाँच तेरह तीन सोलह, सोलह से आप भाग दोगे, सोलह से भाग दोगे, सिंपल सी बात, सोलह से भाग दे के एक की वैल्यू निकालोगे। फिर आप क्या करोगे, जब एक की वैल्यू आ जाएगी तब तीन में गुणा कराओगे, पांच में आठ में, इन सब की अलग अलग वैल्यू आएगी। फिर आप क्या करोगे, तीन और ए और बी को घटाओगे, क्योंकि ए और बी की तुलना पूछा है कितना कम या ज्यादा है, वो आपके पास निकल के आएगा। या तो आप सिंपल सा कर सकते हो कि ए और बी में डिफरेंस कितने का है, दो का है, आप यहाँ पे सिंपल सा दो का गुणा करा दो तो डायरेक्ट आपके पास आ जाएगा आंसर निकल के। नहीं तो आप करना चाहो तो यहाँ से एक की वैल्यू निकालो पहले कि भाई एक बराबर क्या आएगा, एक बराबर जो आएगा, मान लो कि एक बराबर हमारे पास कुछ आ गया, एक बराबर कुछ आएगा, उसमें आप तीन का गुणा कराओगे और उसमें आप पांच का गुणा कराओगे। फिर क्या करोगे, इस पांच वाले से इस तीन वाले को घटाओगे, बी में से घटाओगे, अंतर निकल के आएगा, यानी अंतर कितने का आएगा, दो का डिफरेंस निकल के आएगा, क्योंकि अनुपात में दो का डिफरेंस है, वहां भी दो का डिफरेंस होगा, है ना। तो आप यहाँ पे दो का डायरेक्ट गुणा करा सकते हो। तो आपने डायरेक्ट गुणा कराया दो से आठ बार, और आठ से कितनी बार डिवाइड होगा, आठ दुनाई सोलह, आठ दुनाई सोलह, दो इक्कीस, फिर आठ दुनाई सोलह, बचेगा कितना, पाँच। तो आठ छंग अड़तालीस, आठ छंग अड़तालीस, तो चार दो छः बचा, आठ आठ चौंसठ, यानी बाईस सौ अड़सठ रुपए का अंतर आएगा। कितने का अंतर आएगा, ए और बी में। ये क्या है, ये क्या है आपके पास, ये जो है बी माइनस ए है, बाईस सौ अड़सठ रुपए का अंतर आएगा ये, ठीक है। आप क्या करते, आप एक की वैल्यू निकालते, फिर उसके बाद इस तीन वाले में ए का गुणा कराते, ए की वैल्यू आती, बी की वैल्यू आती, सी की वैल्यू आती, अलग अलग आती, फिर आप बी में से ए को घटाते, है ना, अंतर तो आपके पास बी में से ए घटाते, तो देखो यहाँ पे अगर दो का अंतर है तो वहां पे भी दो गुने का अंतर ही होगा, तो आप सीधे से वहां पे दो का गुणा करा दो, क्योंकि देखो ए से बी जो है दो गुना है, आप सीधे से दो का गुणा करा दो, सीधे से आंसर आपके पास निकल के क्या आ जाएगा, दो की वैल्यू निकल के आ जाएगी। क्यों? क्योंकि हम निकाल रहे हैं, देखो यहाँ से हमें एक की वैल्यू मिलेगी और अगर हम इसमें दो का गुणा करा देंगे, जो यहाँ पे एक होगा, जो मानो कि ए की वैल्यू होगी वो जस्ट उसका दो गुना यानी दो गुना होगा, तो वो हमारे पास दो का गुणा करा देंगे। वही चीज हम कर रहे हैं और आंसर हमारे पास डायरेक्ट निकल के आ रहा है बाईस सौ अड़सठ। आप अलग अलग भी करोगे आपके पास आंसर बाईस सौ अड़सठ ही निकल के आएगा। आगे आ जाओ, आगे बात करते हैं। छत्तीस सौ रुपए की धनराशि सीमा, कोमल एवं रीता में इस प्रकार बांटी गई कि सीमा और कोमल के हिस्सों का अनुपात इतना तथा कोमल और रीता के हिस्सों का अनुपात इतना है।
तो रीता को कितना मिला? तो सबसे पहले हमें इनके हिस्से बराबर करना पड़ेगा। तो इन्होंने बोला है कि सीमा और कोमल के हिस्सों का अनुपात, सीमा, ये सीमा है और ये कोमल है, इनके हिस्सों का अनुपात है 1.5 अनुपात टू। उसके बाद कोमल और रीता, कि कोमल और रीता के हिस्सों का अनुपात है टू अनुपात टू पॉइंट फाइव। बोलो यही है ना, रीता के हिस्सों का अनुपात और सीमा के हिस्सों का अनुपात। चलो अब इनको बनाना पड़ेगा आपको, सीमा, कोमल और रीता एक करना पड़ेगा। तो जब आप एक करोगे इनको तो कैसे होगा? देखो यहाँ पे दशमलव है, दशमलव हटाने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं, हम लोग आगे उनको समझेंगे। लेकिन आप देख रहे हो यहाँ पे सिंपल सा दो का गुणा कराने से हट जाएगा। कितने का? दो का गुणा कराने से हट जाएगा। यहाँ पे आप दो का गुणा कराओगे कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा। यहाँ पे दो का गुणा कराओगे चार हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे भी दो का गुणा कराओगे चार ही आएगा। देखो यहाँ पे आप लिख सकते हो, एक लाइन अगर लिखना चाहो, ये तीन बनेगा, ये चार बनेगा, ये चार बनेगा, ये पांच बनेगा। तो सीमा तीन है तो कोमल चार है, कोमल चार है तो रीता कितनी है? पांच। बोलो अनुपात बन गया कि नहीं बन गया? दशमलव हटाने के और भी तरीके होते हैं। हमने यहाँ से दो से गुणा कराया, आप यहाँ पे कुछ भी ले लो, चार ले लो, पांच ले लो, जो भी लोगे, जिससे क्या हो दशमलव हट रहा है, कोई दिक्कत नहीं आएगी, आंसर आपका सेम ही आएगा। ठीक है, हमने छोटी संख्या ली और डिवाइड कर दिया। अब देखो छत्तीस सौ रुपए हमें बांटने हैं, छत्तीस सौ रुपए हमें बांटने हैं किसमें? सीमा, कोमल और रीता, इन तीनों में। तो पाँच, पाँच और चार नौ, नौ और तीन कितना हो गया? बारह। तो आप बारह का यहाँ पे भाग दोगे तो एक बराबर कितना आएगा? एक बराबर आएगा आपके पास तीन सौ। एक बराबर तीन सौ आया। पूछा किसका है? रीता का हिस्सा पूछा है। रीता कितनी है? पांच है। रीता का हिस्सा पूछा है पांच है, पांच में गुणा करा दोगे आप तीन सौ का तो पांच नहीं है पंद्रह सौ, यानी पंद्रह सौ रुपए किसके हिस्से पे आएंगे? पंद्रह सौ रुपए आपके रीता के हिस्से में आ जाएंगे। सिंपल सा था, कोई दिक्कत नहीं थी। ठीक है, आगे आ जाओ, आगे बात करते हैं। ठीक है, चलो अब यहां से हमारे पास कॉन्सेप्ट नंबर दो है। अब यहां से हमारे पास तीन चीजें हैं। कितना है? ए अनुपात बी भी दिया है, कितना दिया है हमें? दो अनुपात एक। फिर हमें बी अनुपात सी दिया है, कितना? तीन अनुपात एक। फिर हमें सी अनुपात डी दिया है, चार अनुपात एक। तो क्या बोला है? ए बी सी डी का अनुपात बताओ, कितने का? ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, इनका हमें अनुपात बताना है। तो हमें हमारे पास कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, जो हमको दिया है उसको पहले हम लिखेंगे। क्या दिया है? ए और बी का अनुपात दो अनुपात एक दिया है, बी और सी का अनुपात, बी और सी का अनुपात तीन अनुपात एक है, सी और डी का अनुपात चार अनुपात एक है। कोई दिक्कत हमें यहाँ पे नहीं होनी चाहिए।
देखो हम ऐसे लाइन खींचेंगे, सिंपल सा फंडा है, जो भी जगह खाली है बगल वाले से भर दो, जो भी जगह खाली है बगल वाले से भर दो। यहाँ पे खाली है भर दिया हमने, यहाँ पे खाली है भर दिया, यहाँ पे खाली है भर दिया, यहाँ पे खाली है तीन से भरेगी, नीचे जो है चार से भर जाएगी, बस। अब कुछ नहीं करना, इन सभी का आपको गुणा करा देना है, कुछ भी नहीं करना, आपको इन सभी का मल्टीप्लाई कराना है। तो तीन दूनाई छः, छः चौके चौबीस, अनुपाते चार तैया बारह, अनुपाते चार, अनुपाते एक, तो चौबीस बारह चार अनुपाते एक, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अगर कुछ यहाँ से कॉमन होता तो हम कॉमन ले लेते, वो आंसर हो जाता, लेकिन कॉमन नहीं हो रहा है तो चौबीस बारह चार और एक, चौबीस बारह चार और एक, आंसर नंबर ए आपका सही हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं थी, सिंपल सा फंडा था। जैसे हमने ए और बी को बराबर किया था, ए बी सी को, वैसे ही हमने ए बी सी डी को बराबर कर लिया। हमने ए बी सी डी लिखा, ए बी की वैल्यू लिखी, बी सी की वैल्यू लिखी, सी डी की वैल्यू लिखी। जो बगल में जगह खाली थी उसके पड़ोस वाले से उसको भर दिया, उसके बाजू वाले से उसको हमने क्या किया, भर दिया, और हमने कुछ भी नहीं किया और उन सभी का गुणा करा दिया, सिंपल सा आंसर आ गया। अगर यहाँ पे कुछ कॉमन होता हम उसको कॉमन हटा देते। बात आप समझ गए, ठीक है। चलो आगे बात करें क्या, कॉन्सेप्ट नंबर थ्री, ठीक है, आ जाओ कॉन्सेप्ट नंबर थ्री देखते हैं। यहाँ पे शायद क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ है क्या, एक सेकेंड रुकना जरा सा, क्वेश्चन चेक करते हैं। हम्म, क्वेश्चन में थोड़ी सी यहाँ पे गड़बड़ है। यहाँ पे आप क्या करो, यहाँ पे आप समानुपात का चिन्ह बनाओ। अब यहाँ से आपके पास आता है, एंट्री करेगा समानुपात, समानुपात जिसे आप बोलते हो Proportion, ठीक है, समानुपात आएगा। तो अब देखो समानुपात का मतलब क्या होता है, एक चीज आप सबसे पहले देखो यहाँ पे, समानुपात का मतलब ये होता है कि ए अनुपाते बी समानुपाते, ठीक है, सी अनुपाते डी, यानी इसके कहने का मतलब ये होता है समानुपात। समानुपात को आप एक तरीके से कह सकते हो तराजू। क्या कह सकते हो, तराजू। जितना इधर उतना इधर, यानी कि जो वैल्यू इन दोनों की होगी उतना ही अनुपात इधर होगा, जितना अनुपात इधर उतने का अनुपात इधर, यानी दोनों तरफ हमारा सेम होगा, ठीक है। और एक चीज आप देखो, जैसे आप एग्जांपल देखो, यहाँ पे हमारा है पांच, हमने ले लिया दस, समानुपात है। यहाँ पे हमने कर लिया पंद्रह, यहाँ पे मान लो आपसे पूछा तो आप क्या कहें, आपको पता है समानुपात का मतलब होता है दोनों तरफ जितना इधर उतना उधर। आप यहाँ पे देख रहे हो कि इसमें हमने कितना का गुणा कराया, दो का गुणा कराया तो ये दस बन गया।
तो यहाँ पे भी हम कितने का गुणा करा देंगे, दो का गुणा करा देंगे, तो यहाँ पे तीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। तो वही चीज होता है, जो इधर वही उधर, जितने का डिफरेंस है, जितने का जो भी चीज है वो दोनों तरफ होना चाहिए। सिंपल सा देखो, अगर और थोड़ा सा समझे, यहाँ पे हमारा कितना आया, तीस आया। अगर एक चीज और देखो, पांच एक कम पांच, पांच दुनाई दस, यानी एक अनुपात दो, पांच अन, पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह दुनाई तीस, एक अनुपात दो, यानी जितने का अनुपात इधर उतने का अनुपात उधर, ये कहता है समानुपात। बात समझ गए। और एक चीज देखो, समानुपात का मतलब क्या होता है, यहाँ पे देखो, अगर ए अनुपात बी है ना, तो इसको आप ए बटे बी लिख सकते हो। क्या कर सकते हो, ये चीज याद रखना, ए अनुपात बी है तो आप इसको ए बटे बी लिख सकते हो, या ए बटे बी है तो ए अनुपात बी लिख सकते हो। ठीक है, बात को समझना आप। अब देखो यहाँ से, तो आप क्या करोगे, ए अनुपात बी को लिखोगे आप ए अपान बी। इस समानुपात का मतलब होता है इक्वल, समानुपात की जगह आप क्या करोगे, इक्वल। सी अनुपात डी है तो इसको लिखोगे सी बटे डी। यहां से आपके पास क्या आएगा, तिर्यक गुणा कराओगे तो ए इंटू डी बराबर बी इंटू सी, ये आपके पास निकल के आएगा। यानी कि आपके पास क्या निकल के आया कि ए इंटू डी, यानी इसका गुणा और इसका गुणा और इसका गुणा और इसका गुणा दोनों आपस में बराबर होने चाहिए। ठीक है, बात आप समझ गए। एक चीज तो आप ये समझे कि दोनों तरफ अनुपात सेम होना चाहिए, समानुपात का मतलब ये होता है दोनों तरफ अनुपात समान होना चाहिए। और आगे हमें क्या मिला कि ए और डी यानी बाहर बाहर वालों का गुणा और अंदर अंदर वालों का गुणा दोनों बराबर होता है। बात समझ गए। इसको हम बोलते हैं, ए को बोलेंगे फर्स्ट Proportion, डी को हम बोलेंगे फोर्थ Proportion, सी को बोलेंगे सेकंड Proportion, सी को बोलेंगे थर्ड Proportion. यानी पहला अनुपात, दूसरा अनुपात, तीसरा अनुपात और चौथा अनुपात, ए बी सी डी। यानी इसको बोलोगे first proportion, second proportion, third proportion, fourth proportion. पहला अनुपात, दूसरा अनुपात, तीसरा अनुपात और चतुर्थ अनुपात, ऐसे आप बोलोगे। तो आपके पास क्या निकल के आया, A into D B into C, यानी बाहर बाहर वालों का गुणा, अंदर अंदर वालों का गुणा, ये आपस में बराबर होता है। अब आते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन हमारे पास क्या है, बारह अनुपाते तीस अनुपाते अट्ठाईस अनुपाते एक्स किया है हमें। तो हमें पता है इन बाहर बाहर वालों का गुणा अंदर अंदर वालों का होता है, तो बाहर वालों का गुणा कराएंगे बारह इंटू एक्स इक्वल टू अट्ठाईस इंटू तीस, बोलो, है ना। तो अगर आप इसका गुणा कराओगे तो बारह एक्स बराबर, तो अट्ठाईस तरीका कितना हो जाएगा, आठ तरीका चौबीस, चार तीन दो नहीं छः दो आठ, चौरासी सौ। तो x बराबर चौरासी बटे में बारह। तो x बराबर कितना आ जाएगा? बोलो। बारह सत्ते चौरासी, बारह सत्ते चौरासी यानी कि x बराबर आ जाएगा आपके पास सत्तर, x बराबर आ जाएगा सत्तर, ये आपका आंसर हो जाएगा। X बराबर क्या आ जाएगा? सत्तर। सिंपल सा था, आसान सा था, समानुपात। बात समझ गए? समानुपात में सीधे से आपको लगाना है लास्ट लास्ट वाले का गुणा बराबर बीच वालों का गुणा, बाहर बाहर वालों का गुणा बराबर बीच बीच वालों का गुणा। और ये आपको पता हो गया पहला अनुपात, दूसरा अनुपात, तीसरा अनुपात, चौथा अनुपात। ए अनुपात बी को ए बटे बी लिख सकते हो, ए बटे बी बराबर समानुपात को इक्वल कर सकते हो सी बटे डी, इस तरीके से आप लिख सकते हो। ठीक है, ये बात आप समझ गए अच्छे से। चलते हैं थोड़ा सा आगे, आ जाओ यहाँ पे सॉल्व करते हैं। क्या दिया है? सोलह अनुपात चौबीस समानुपात पंद्रह अनुपात एक्स मानो। ठीक है, तो कुछ नहीं, हमें बाहर बाहर वालों का, अंदर अंदर वालों का कुछ भी नहीं करना। सोलह इंटू एक्स बराबर चौबीस गुणे का पंद्रह, तो सोलह एक्स बराबर इनका आप गुणा करा लो, पंद्रह दूना तीस, पंद्रह चौको साठ, तीन सौ साठ, या आप ऐसे भी कर सकते हो। क्या कर सकते हो कि x बराबर पाइए है हमारे पास चौबीस गुणे का पंद्रह, इस सोलह को आप बटे पे ले जा सकते हो। क्या कर सकते हो? बटे में ले जा सकते हो। अब इसको आप आराम से डिवाइड कर सकते हो, किससे? आठ से। आठ दूना सोलह, आठ त्रिका चौबीस, यहाँ पे कितना आएगा? आठ त्रिका चौबीस। तो पंद्रह से पैंतालीस कितना आया आपके पास? आ गया आपके पास पैंतालीस बटे दो। पैंतालीस बटे दो का मतलब क्या होता है? X बराबर बाईस पॉइंट का फाइव, x बराबर बाईस पॉइंट का फाइव। तो आपके पास आंसर आ जाएगा डी नंबर बाईस पॉइंट का फाइव। कोई दिक्कत नहीं है, सिंपल सा है। ठीक है, आ जाओ आगे, आगे आते हैं आठवें नंबर पे। आठवें नंबर पे कॉन्सेप्ट नंबर फोर्थ। अब देखो यहाँ पे क्या बोला है, वर्गमूला अनुपात ज्ञात कीजिए। क्या? वर्गमूला अनुपात यानी कि सब डुप्लीकेट ज्ञात कीजिए। तो कुछ नहीं, सब डुप्लीकेट आया यानी वर्गमूला अनुपात आया तो कुछ नहीं करना, हमें वर्गमूल लगाना है। क्या लगाना है? वर्गमूल लगाना है। कैसे? आइए इसको सॉल्व करके देखते हैं। हमें क्या दिया है? One upon zero point six four अनुपात है, one upon zero point eight one. जब भी इस प्रकार अनुपात में आपको भिन्न दी हो, फ्रैक्शन पे संख्या दी हो, तो आप उसका तिर्यक गुणा करा सकते हो। क्या करा सकते हो? तिर्यक गुणा आप करा सकते हो। तो इसका तिर्यक गुणा कराओगे तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट एट वन अनुपात जीरो पॉइंट सिक्स फोर। ये आप कर सकते हो। अब यहाँ से एक चीज आप देख सकते हो कि यहाँ पे दो अंक बाद दशमलव है, यहाँ पे भी दो अंक बाद दशमलव है, तो ये दशमलव हट जाएगा। क्यों हट जाएगा? क्योंकि आप इसको लिखोगे इक्यासी बटे सौ, अनुपात इसको लिखोगे चौसठ बटे का सौ, ये दशम, ये जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएंगे, तो आपके पास बचेगा क्या, इक्यासी अनुपात चौसठ ही बचेगा, यही बचेगा, इक्यासी अनुपात चौसठ ही बचेगा, दो जीरो है, दशमलव अगर इधर भी दो है इधर भी दो है, यानी नीचे दो जीरो आएंगे और वो कैंसिल हो जाएंगे। तो अब आपको क्या करना है, अब कुछ नहीं करना, अब इनके ऊपर आपको अंडर रूट लगा देना है, अब इनके ऊपर अंडर रूट लगा देना है। तो ये किसका वर्ग हो जाएगा, ये नौ का हो जाएगा, ये आठ का हो जाएगा, यानी आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा आपके पास नौ अनुपाते आठ। आंसर क्या आ जाएगा, नौ अनुपाते आठ, ये बी नंबर आपका आंसर आ जाएगा नौ अनुपाते आठ। बात समझ गए, सिंपल सा था, कोई दिक्कत नहीं थी। कॉन्सेप्ट नंबर चौथा समझते जाना। आगे बात करते हैं घन मूलानुपात। ठीक है, घन मूलानुपात में क्या होगा, कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे आपको घनमूल यानी कि सब ट्रिप्लिकेट निकालना है। कैसे, आ जाओ, पहले दिया आपको 1.782 अनुपात है 2.197। अब यहाँ पे देखो तीन अंक बाद दशमलव, यहाँ पे भी तीन अंक बाद दशमलव, सेम वही चीज, दशमलव क्या हो जाएगा, हट जाएगा, यानी आपके पास 1782 समानुपात 2197 आ जाएगा। तो अब इनके ऊपर हमें क्या लगाना पड़ेगा, इनके ऊपर हमें लगाना पड़ेगा सब ट्रिप्लिकेट, यानी घनमूल लगाना पड़ेगा। ये किसका घनमूल हो जाएगा, ये घनमूल है बारह का, ये घनमूल है तेरह का, यानी कि बारह अनुपाते तेरह आपका आंसर हो जाएगा ये। ठीक है, क्या हो जाएगा, बारह अनुपाते तेरह आपका आंसर हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल सा आपको पढ़ना है, बस जितना पढ़ाया जा रहा है अगर आप ध्यान से पढ़ोगे ना आपको कोई डाउट रहेगा ही नहीं, है ना। आप अगर किसी को हल्का सा भी डाउट है वो अगर दोबारा आप क्लास देख लोगे वो भी डाउट नहीं रहेगा, समझ रहे हो ना। सिंपल सा आपको कॉन्सेप्ट वाइज बताया जा रहा है। कॉन्सेप्ट नंबर आपको चौथा बताया गया, आपको क्या करना है। आ जाओ आगे, कॉन्सेप्ट नंबर फाइव का मध्यानुपाती। अब यहाँ पे देखो मध्यानुपात आ गया, क्या आ गया कॉन्सेप्ट नंबर फाइव पे, मध्यानुपात, यानी कि क्या आ गया, मीन Proportion, यानी कि मध्यानुपात। अब देखो मध्यानुपात में होता क्या है कि मध्यानुपात में होता यह है बेसिकली कि ए अनुपाते बी समानुपाते बी अनुपाते सी, यानी कोई एक होता है जो दोनों तरफ कॉमन होता है। मध्यानुपात का मतलब कोई एक ऐसी वैल्यू, कोई एक ऐसा बंदा जो दोनों तरफ कॉमन होता है। तो यहाँ पे क्या है, बी दोनों तरफ हमारा कॉमन है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखो यहाँ पे एक चीज सबसे पहले तो देखो ये होगा हमारे पास फर्स्ट Proportion, इसको आप बोल सकते हो सेकंड Proportion, और ये क्या हो जाएंगे, ये होगा आपके पास मध्य में है तो ये होता है आपके पास मीन Proportion. क्या होता है, मीन Proportion, यानी कि मध्यानुपाती कहते हैं। भाई मध्यानुपाती मतलब दोनों के मध्य में कुछ तो होगा, दोनों में कुछ ना कुछ तो कॉमन होगा ही, तो बी हमने क्या कर दिया, कॉमन कर दिया, ये होता है मध्यानुपाती। तो यहाँ पे देखो अब हम कर क्या सकते हैं, एक चीज यहाँ पे देखो, इसको हम लिख सकते हैं ए बटे बी, इसको हम बराबर लगा के इसको लिख सकते हैं बी बटे सी, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते। तो यहाँ से क्या तिर्यक गुणा कराएंगे तो क्या आएगा, बी स्क्वायर बराबर ए इंटू सी, यानी अगर मध्यानुपाती का हम वर्ग करें तो ये ए इंटू सी के बराबर होगा, यानी फर्स्ट इंटू तृतीय अनुपात जो भी है उसके बराबर आएगा। तो अब देखो हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा, हमसे क्वेश्चन में पूछा है मध्यानुपाती बताओ, यानी इस बी की वैल्यू पूछा है, यानी ये जो दिए हमको ये ए दिया है और सी दिया है, हमसे मध्यानुपाती यानी बी की वैल्यू पूछा है। क्या पूछा है, बी की वैल्यू यानी मध्यानुपाती की वैल्यू पूछा है। तो आप सिंपल सा फार्मूला लगा दोगे बी स्क्वायर बराबर का ए इंटू सी। तो अब देखो बी स्क्वायर बराबर ए की वैल्यू है 0.16, सी की वैल्यू है 0.0, है ना। मध्यानुपाती समझ में आया कि नहीं? मध्यानुपाती यानी मध्य में, मध्य में कोई ऐसी वैल्यू होगी जो दो दोनों तरफ कॉमन होगी, बस वही हमने किया। अब देखो बी बराबर स्क्वायर हटाएंगे, वर्गमूल लगाएंगे 0.16 इंटू 0.04। अब देखो इसको आप जब सॉल्व करोगे ना तो b बराबर सोलह चौको चौसठ, दो जीरो इधर के दो पॉइंट इधर के, यानी चार अंक बाद दशमलव, तो कितना आएगा 0.0064 आएगा कि नहीं आएगा, ऐसे आएगा। अब एक चीज आपको पता होना चाहिए, जब भी स्क्वायर के अंदर से कोई चीज बाहर आती है तो वो दो होती है। देखो यहाँ पे जैसे चार है तो बाहर कितना आएगा, दो आएगा। अगर यहाँ पे छह है तो बाहर कितना आएगा, तीन आएगा, उसकी आधी वैल्यू रूट के बाहर आती है। तो आप b बराबर कितना आ जाएगा भाई, ये आठ का वर्ग है, आठ हो जाएगा, दो जीरो में से एक जीरो बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आएगा, 0.08, ये आपका आंसर आ जाएगा। ये क्या आ जाएगा आपका, ये आपका आंसर आ जाएगा बी नंबर, जीरो नहीं, ये बी नंबर नहीं आएगा, ये आएगा 0.08, 0.08 आपका आंसर आ जाएगा। क्यों? क्योंकि वर्गमूल के अंदर दशमलव के बाद चार अंक हैं, चार, चार अंक हैं तो दो अंक हमारे बाहर आएंगे, दो जीरो में से एक जीरो बाहर आ जाएगा, आठ इंटू आठ करोगे एक आठ बाहर आ जाएगा, यानी कि 0.08 आपका जो है भाई साहब वो क्या होगा, बाहर आ जाएगा। बात आप समझ गए, ये मध्यानुपाती का कॉन्सेप्ट समझ में आया। चलो आ जाओ आगे, 16 और 24 का तृतीय अनुपाती ज्ञात करो। 16 और 24 का तृतीय अनुपाती ज्ञात करना है। तो देखो मध्यानुपाती का मतलब क्या होता है, ए अनुपाते बी समानुपाते 24 अनुपाते, देखो ये क्या है, बी सी होता है, यही होता है। आपसे पूछा है तृतीय अनुपाती ज्ञात करो, यानी आपसे किसकी वैल्यू पूछा है, आपसे पूछा है सी की वैल्यू। आपको दिया क्या है, आपको दिया है ए बराबर 16 और बी बराबर 24 दिया है। तो अब बताओ तृतीय अनुपाती, तो तृतीय अनुपाती निकालने का फार्मूला क्या होगा, वही वाला फार्मूला हम लगाएंगे कि भाई जो मध्यानुपाती होता है बी स्क्वायर बराबर ए इंटू सी, हमें चाहिए सी, तो हम सी बराबर क्या कर देंगे, बी स्क्वायर अपान का ए, बोलो कर देंगे कि नहीं। इस फार्मूले को हम अपने हिसाब से चेंज कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है भाई। मध्यानुपाती बी स्क्वायर बराबर ए इंटू सी, ये प्रथम अनुपाती है, तृतीय अनुपाती, हमें चाहिए तृतीय अनुपाती, हमने तृतीय को इधर रखा, बाकी हमने उठा के इधर फेंक दिया, तो बी स्क्वायर अपान ए हो गया, सिंपल सा है। अब हम यहाँ पे वैल्यू रख देंगे, क्या करेंगे, वैल्यू रख देंगे। तो भाई सी हमें निकालना है, सी इक्वल टू बी की वैल्यू है 24, यानी 24 का स्क्वायर यानी 24 गुणे 24, नीचे कितना आएगा ए, ए की वैल्यू है 16। अब इसको हम क्या करेंगे, अब इसको हम आराम से डिवाइड कर देंगे। जब डिवाइड करेंगे 8 से कर दो, आठ दूना सोलह, आठ त्रिका चौबीस, फिर इसको 2 और ये 12, तो कितना आया बारह तिया छत्तीस, यानी सी बराबर आ गया आपके पास 36। सी बराबर क्या आ गया आपके पास 36, ये हो गया आपका आंसर। सी बराबर 36, सिंपल था, ए नंबर आपका आंसर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। मध्यानुपाती भी आपको समझ में आ गया, समानुपात भी आपको समझ में आ गया, रेशियो भी समझ में आ गया। तो हमने देखो पहले मध्यानुपाती निकाला, बी स्क्वायर बराबर ए इंटू सी होता है। हमसे पूछा था तृतीय अनुपाती, ये तृतीय होता है भाई, ये हमारे पास क्या होता है, देखो इसे हम कहते हैं फर्स्ट Proportion, इसे हम कहते हैं थर्ड Proportion. हमसे थर्ड वाला पूछा था, हमने थर्ड वाले को बचाया, बाकी सब उधर फेंक दिया, निकल आएगा आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। आ जाओ यहाँ पे के बीच मध्यानुपाती का अनुपात और 5 और 4 का तृतीय अनुपात निकाल। देखो ये क्वेश्चन क्या है कि 14.4 और 3.6 के बीच मध्यानुपाती निकालना है, और उसके बाद 5 और 4 का तृतीय अनुपात निकालना है, 5 और 4 का तृतीय अनुपात। इसको आप लोग होमवर्क पे करना, इसको आप लोग होमवर्क पे कर लो, ठीक है। इसके बारे में चर्चा हम लोग कल करेंगे, इसको आप होमवर्क पे कर लेना, ऐसा नहीं आता नहीं बता दिया जाएगा, लेकिन कुछ अपने भी दिमाग से करो, ठीक है। इसको हम लोग करेंगे होमवर्क पे। तो देखो हमने आज सीखा क्या, हमने आज सीखा क्या, यहाँ से हमने हिस्से सीखे। रेशियो का मतलब क्या होता है, हिस्सा, शेयर या इक्वल पार्ट्स। कोई भी वैल्यू हमें दी थी, टोटल वैल्यू थी बारह, उसको रेशियो पे बदलना था छह अनुपात पाँच पे। हमने देखा इनका योग कितना है, छह पाँच, यानी कि ग्यारह हिस्से हमें करने पड़ेंगे। तो हमने ग्यारह का भाग दिया, एक की वैल्यू दो आ गई। और रेशियो में जब तक आपको एक की वैल्यू नहीं पता होगी आप उसको सॉल्व नहीं कर सकते हो। आपको हमेशा एक की वैल्यू पता होनी चाहिए। एक की वैल्यू आप निकालोगे, उसके बाद आप सभी पे गुणा करा दोगे, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ही हमने यहाँ पे तीन का देख लिया, कोई दिक्कत नहीं, हमने छह पाँच ग्यारह और चार पंद्रह किया, पंद्रह का भाग दे दिया, एक की वैल्यू हमें तीन मिल गई। अब हमें जो भी चाहिए उस पर गुणा करा दो, एक की वैल्यू तीन है, करा दो आराम से, कोई दिक्कत नहीं। आए हम लोग concept number first. Concept number first हमारा क्या था, मर्ज कराने वाला। मर्ज कराने में अगर आपसे ए बी सी को मर्ज करा रहा है कोई दिक्कत नहीं है, आप ए बी की वैल्यू रखो और बी सी की वैल्यू रखो, है ना। तो उसके बाद हमने क्या किया, और जो साइड में जगह खाली बची हमने साइड वाले से उसको भर दिया। सिंपल सा फंडा, हमारा रेशियो आ गया। कुछ कॉमन होता हम कॉमन निकाल लेते, सिंपल सा है। आ जाओ आगे, हमने क्या दिया, यहाँ पे हमने देखा कि तिरसठ रुपए दिए थे, एक्स वाई जेड के बीच में हमें बांटना था। एक्स वाई जेड के बीच में हमें बांटना है तो इन तीनों का रेशियो पता होना चाहिए। तीनों का रेशियो हमें पता हो, इन्होंने कैसे बताया हमें, एक्स वाई का अलग बताया, वाई जेड का अलग, हमें तीनों मर्ज करने पड़ेंगे। तो हमने सबसे पहले एक्स वाई जेड को मर्ज किया, हमारे पास से आया। अब इनके योग करेंगे, योग आया हमारे पास तिरसठ, यानी कि तिरसठ सौ रुपए के हमें तिरसठ भाग करने पड़ेंगे। तो तिरसठ सौ रुपए के हमने तिरसठ भाग कर दिए, एक बराबर सौ आ गया। सिंपल सी बात। आ जाओ आगे, तीसरे नंबर पे हमने देखा कि रुपए अठारह को तीन व्यक्तियों में बांटना, ए बी सी पे अनुपात हमको दिया था, और यहाँ पे हमसे क्या बोला है, बी को प्राप्त धनराशि ए की तुलना में कितना अधिक होगा। तो आप हमेशा याद रखना, जो भी कम या ज्यादा बोलेगा वो हमेशा डिफरेंस लेंगे। अगर कम बोलता कि ए कितना कम है तो भी अंतर दो का था, बी कितना ज्यादा है तो भी अंतर दो का था। अगर हमसे बोलता बी सी जो है बी से कितना ज्यादा है तो यहाँ पे तीन का अंतर था, या हमारा बी कितना कम है तो तीन कम है। जो अंतर दे रहा है उसका हम क्या कर देंगे भाई, आप यहाँ से एक की वैल्यू निकालोगे, उसके बाद दोनों का डिफरेंस एक की वैल्यू निकालोगे, एक का यहाँ पे गुणा कराओगे वो एक आएगा, बी का ए, फिर एक का यहाँ पे गुणा कराओगे, इन दोनों के अंतर दो का आएगा, यानी दो का आप गुणा करा दो, सीधे से आपके पास एक की वैल्यू निकल के आ जाएगी, बी और ए का अंतर आ गया। आगे चौथे नंबर पे आपने किया कि धनराशि, वही सिंपल सा हमने मर्ज करने वाला था, वन पॉइंट हमें हटाना था, पॉइंट हटाने के और भी तरीके हैं जो हम लोग आगे सीखेंगे, लेकिन आप यहाँ पे देख रहे थे पंद्रह दुना है ना, यानी कि वन पॉइंट फाइव, डेढ़ दुना तीन होता है, ढाई दुना पांच होता है, हमने कर लिया, दो का गुणा कराया और हमारा बी पे भी कोई फर्क नहीं पड़ा, बी भी हमारा बराबर हो गया। आगे हमने देखा कि ए बी सी चार हो तो कोई दिक्कत नहीं, हम चारों को लिखेंगे, उन सभी की वैल्यू लिखेंगे और बाजू वाले को बाजू वाले से भर देंगे।
ठीक है, बस इतना आपको याद रखना है और आप कर लोगे। Concept number two, concept number three पे क्या आया, समानुपात आया। समानुपात का चिन्ह मतलब इक्वल, ए अनुपात बी को आप ए बटे बी लिख सकते हो बराबर सी बटे डी लिख सकते हो। यानी रेशियो, समानुपात मतलब क्या होता है, Proportion मतलब तराजू, जो जितना अनुपात इधर उतना इधर अनुपात। समानुपात का मतलब ही होगा ना कि समानुपात मतलब समान अनुपात, इधर जितना अनुपात उधर भी इतना अनुपात। बात समझ गए, वो आपने कर लिया। A upon B C upon D किया, ए इंटू डी बराबर बी इंटू सी, यानी बाहर बाहर वालों का गुणा अंदर अंदर वालों का गुणा बराबर होना चाहिए, ये समानुपात कहता है। वही कह के हमने क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, वही कह के हमने यहाँ भी क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, अंदर अंदर बाहर बाहर। यहाँ पे हम आ गए कॉन्सेप्ट नंबर फोर पे। कॉन्सेप्ट नंबर फोर पे वर्गमूलानुपात बोला, हमें कुछ नहीं, ये बट्टे में दी थी, हमने तिर्यक गुणा करा लिया। उसके बाद दशमलव हमने इसके हटा दिए, वर्गमूलानुपात दिया था वर्गमूल लगा दिया, आंसर आ गया। यहाँ पे हमें घनमूलानुपात दिया था, कोई दिक्कत नहीं है, दशमलव को हमने मैनेज किया, वर्गमूल लगा दिया, है ना, घनमूल लगा दिया, सब ट्रिप्लिकेट बोला था उसको हमने कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है। अब concept number five, concept number five था मध्यानुपाती। मध्यानुपाती मतलब कोई एक ऐसा होगा जो मध्य में होगा, यानी बीच वाला होगा। तो हमने बीच वाला किसको मान लिया भाई, बी, ए अनुपात बी समानुपात बी अनुपात सी, यानी मध्य में बी आएगा। अब हमने किया ए अपान बी बराबर बी अपान सी, तो बी स्क्वायर बराबर ए इंटू सी, यानी मध्यानुपाती मीन Proportion बराबर first proportion into third proportion, यानी बी स्क्वायर बराबर ए इंटू सी। तो वही हमने किया, हमसे पूछा मध्यानुपाती बताओ, मध्यानुपाती मतलब बी, बी क्या होता है, मध्यानुपाती होता है। तो हमने बी स्क्वायर बराबर ए इंटू सी किया और हमने इसको सॉल्व कर दिया। अब हमसे यहाँ से तृतीय अनुपाती पूछा, कोई दिक्कत नहीं है, मध्यानुपाती बराबर फर्स्ट अनुपात एवं तृतीय अनुपात पूछा था, तृतीय अनुपात को इधर रखा, बाकी हमने बराबर पे फेंक दिया, बी स्क्वायर अपान में ए आ गया, हमने सॉल्व कर दिया वैल्यू रख के। वही चीज आपको यहाँ पे भी करनी होगी, इनके बीच में मध्यानुपाती निकालना है, यानी यहाँ पे आपको ए और सी दिया है, बी निकालना है। यहाँ पे क्या बोला है, तृतीय अनुपाती निकालना है, यानी ए और बी आपको दिया है, आपको सी निकालना है। बात समझ गए, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो चलिए दोस्त, आज की क्लास में इतना ही। अगर आपको क्लास अच्छी लगी है, तरीका अच्छा लगा है, तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है। ठीक है दोस्त, चलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे।